दोस्तों आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पर। ये लेटेस्ट अपडेट है vikas multicorp limited के ऊपर। अभी करंटली तीन रुपये नब्बे पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है। मैंने इसके ऊपर दो वीडियो बनाए थे और जब स्टॉक साढ़े छः रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था तो मैंने कहा था आपको उसको बेच दो, ये डेफिनेटली चार रुपये तक आएगा। और जो दूसरा वीडियो था मैंने उसमें आपको क्या बोला था, थोड़ा अपडेट दे देता हूँ। मैंने आपको उसमें ये बोला था कि दोस्तों अगर आप स्मार्ट ट्रेडर हो तो प्लीज़ राइट आप वेट करो चार रुपये बीस पैसे के आसपास एक वीकली कैंडल का फॉर्मेशन का, तब जाके आप इसको बाय करके चल सकते हो। और आपको मैंने उसमें ये भी बोला था कि जब तक ये स्टॉक पाँच रुपये पाँच रुपये पचास पैसे के ऊपर क्लोज़ नहीं कर देता है तब तक आप इसको बाय मत करना। अगर ये पाँच रुपये पचास पैसे के ऊपर क्लोज़ कर देता है तो ये पागल सांड हो जाएगा। तो दोस्तों अब इसमें एक लेटेस्ट अपडेट दे रहा हूँ, एक लेटेस्ट न्यूज़ है। अगर आपके पास स्टॉक है, अभी तो लोअर सर्किट में चल रहा है, ये लोअर सर्किट मेरे ख्याल से खुल जाएगा बहुत जल्द। तो जब भी खुलता है आप इसको एग्जिट कर देना। इसमें अब जो खबर आ रही है ना वो बहुत ख़तरनाक है। जैसे आपको याद है मैंने आपके साथ एक स्ट्रैटेजी शेयर करी है शेयर होल्डिंग पैटर्न की। तो अभी दिसंबर क्वार्टर के इसके प्रमोटर की होल्डिंग रिवील हो चुकी है और प्रमोटर ने पूरा का पूरा माल बेच दिया है। आपको मैं दिखा देता हूँ उसका share holding pattern, latest share holding pattern of Vikas Multicorp limited. तो एक बार वो देख लो, पूरा का पूरा माल चेपा गया है पब्लिक को। तो भाई अगर आपके पास ये स्टॉक है, कभी भी लोअर सर्किट से खुलता है स्टॉक, तो आप इसको आप नीचे जाते समय बाय मत करना, राइट। आपको इसको एवरेज करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, स्टॉक का कोई फ्यूचर नहीं है क्योंकि प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग पब्लिक को चेप दी है, ठीक है, बात को समझो। तो अगर आप सोच रहे हो कि इसको मैं एवरेज करूं, बिल्कुल मत करना एवरेज, राइट। और एक और चीज़, अगर आपने बाई किया हाल फिलहाल में तो भाई जैसे एक अपर सर्किट इसमें लगेगा या कुछ भी ग्रीन इसमें आपको मूवमेंट दिखेगी, आप इससे एग्जिट हो जाना, ठीक है। अब मुझे भी पता है कि लोअर सर्किट में आपको मौका नहीं मिलेगा एग्जिट होने का, क्योंकि भैया बायर्स तो होंगे नहीं। तो आप क्या कर सकते हो, एटलीस्ट आप एक ऑर्डर रोज़ इसमें प्लेस कीजिए मॉर्निंग में, ताकि कभी भी अगर थोड़े भी बायर्स एक्टिवेट होते हैं तो आपका माल निकल जाए, ठीक है। अब आपको मैं दिखाता हूँ इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न। दोस्तों देख सकते हो मैंने शेयर होल्डिंग पैटर्न खोला हुआ है vikas multicorp का, और आप देख सकते हो प्रमोटर की जो होल्डिंग है लगातार जून 2019 से और बेच रहा दिसंबर 2020 में इसकी जो होल्डिंग है 34% के आसपास रह गई है। तो सितंबर में जो होल्डिंग 53% के आसपास थी वो दिसंबर में 33% रह गई है। तो भाई ये एक यही तगड़ी न्यूज़ है vikas multicorp की, ये सबसे भयंकर न्यूज़ है। अगर आप अब फ्यूचर में सोच रहे हो कि स्टॉक को मैं एवरेज आउट करूं, तो भाई जो आपका एवरेज आउट का पैसा है ना वो भी जीरो हो सकता है। तो कृपा करके इसमें आप एवरेज आउट मत करना, राइट। आप क्या करें, आप कुछ मत करें, आप सिर्फ इसमें आप इसको एग्जिट करें जितना आप एग्जिट कर सकते हो, ठीक है। और अगर आप ध्यान से देखेंगे दोस्तों तो इसमें, इसमें जो ज़्यादातर माल बाय किया। आप देख सकते हो दोस्तों इसमें एफ I I's ने भी थोड़ा दोस्तों आप देख सकते हो ज़्यादातर जो माल इसमें बाय किया गया है वो एफ I I के द्वारा भी किया गया है, ठीक है। एफ I I की होल्डिंग मात्र सिक्स परसेंट के आसपास बढ़ी है, लेकिन जो ज़्यादातर माल प्रमोटर ने बेचा है वो पब्लिक को बेचा है, ठीक है। आप देख सकते हो पब्लिक की जो होल्डिंग है थर्टी नाइन परसेंट से फिफ्टी थ्री परसेंट हो गई है। तो भाई ये थोड़ा संकेत है कि स्टॉक थोड़ा और नीचे आ सकता है। तो भाई आप एवरेज आउट मत करना, राइट, जब तक आपको एक अच्छा प्राइस एक्शन नहीं मिलता है। वैसे मैं तो बोलूँगा कि आप अब इसको एवरेज आउट बिल्कुल ही मत करना। अगर आपको इसको बाय करना है तो मैंने आपको एक, एक, एक प्राइस बताया था साढ़े पाँच रुपये ना, तो साढ़े पाँच रुपये के ऊपर जब ये क्लोज करता है तो आप तब देखना कि वहाँ क्या प्राइस एक्शन बनना है, तब हम सोचेंगे कि हमें इसको बाय करना है नहीं करना है। तो भाई इसकी अब लेटेस्ट अपडेट तो यही है, अगर हो सके तो इसको एग्जिट करो। और हाँ, अगर आप प्लानिंग कर रहे हो स्टॉक को बाय करने की तो भूल के भी बाय मत करना, ठीक है। ये इस वीडियो के बारे में था। तो अगर कुछ पसंद आया तो डेफिनेटली लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना। मिलता हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.